ये दुनिया कैसे शुरू हुई पता है? शुरुआत में कुछ भी नहीं था ईश्वर के अलावा। न दिन न रात, समय नहीं था, ये सब कुछ भी नहीं था। ईश्वर ने इस दुनिया को बनाने की सोची। पहले रोशनी बनाई और उस रोशनी को दिन और रात दो भागों में बांट दिया, और दूसरे दिन आसमान बनाया और आसमान में चांद और बारिश बनाई। उसके बाद जानवर, पेड़ पौधे जैसे और भी कई जीव बनाए। इतना सब बनाने के बाद भी ईश्वर संतुष्ट नहीं हुए, इसलिए अपनी छवि की भांति एक पुरुष बनाया। वो था आदम। उसके शरीर से उसकी जरूरत के मुताबिक एक स्त्री बनाई, वो थी हव्वा। ईश्वर ने उन्हें उनके बागीचे में उपस्थित हर वस्तु का उपयोग करने की पूर्ण स्वतंत्रता दी थी, लेकिन बस वहां के एक पेड़ से फल खाने की एक अनुमति उन्हें नहीं दी थी। दोनों अपना अपना जीवन खुशहाली से जी रहे थे। एक दिन शैतान सांप का रूप लेकर आया और कहा कि उस फल को खाओगे तो ईश्वर की तरह ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। उन्हें खाने के लिए ललचाया। उस फल को दोनों ने खा लिया। यह सब होने के बाद ईश्वर ने गुस्से में दोनों को श्राप देकर पृथ्वी पर भेज दिया। दोनों ने पृथ्वी पर जीना शुरू कर दिया। हंसते खेलते दोनों लोग प्यार से रहने लगे। उन दोनों के बाद से ही इंसानों की संख्या बढ़ती गई और कई सालों बाद हम लोग पैदा हुए। लेकिन इतने सालों में सब कुछ बदल गया। इंसान ने अपने मुताबिक दुनिया को बदल दिया। प्यार, स्नेह सब कुछ खत्म हो गया। ईश्वर की दुनिया कहीं दिखाई ही नहीं देती है। It's a big emotionless concrete jungle. क्यों हुआ था बदलाव? क्या हुआ?
आर्टिकल 314 में सेक्शन बी है ना, that's the point he missed.
और विपक्ष वालों के पॉइंट्स भी बिल्कुल सूटेबल नहीं थे sir।
<laughs> No, but he is still a very smart guy. देखना वो अपनी पूरी कोशिश करेगा।
अब एक महीने तक कोर्ट में इसी केस की चर्चा चलने वाली है सर।
या ऑफ कोर्स। <laughs>
रुको, मैं पूछ कर बताता हूँ। विवेक कुमार, डिनर का टाइम 8 बजे रख लें क्या? वो पूछ रहे हैं।
सॉरी पापा, मैंने प्रिया से ही शादी कर ली।
तू है जिसे मैंने चाहा है दिल से, तू है जिसे प्यार किया दिल से, तू है जिसे मैंने चाहा है दिल से, तू है जिसे प्यार किया दिल से।
हाय माँ जी, हम बगल वाले फ्लैट में रहने आए हैं।
ओहो, आइए आइए। शादी के बाद सीधे फ्लैट में चले आए?
हाँ जी,
अरे हाँ, तुमने शादी कहाँ की? मंदिर में या किसी मंडप में?
रजिस्टर ऑफिस में।
भागकर शादी की है क्या?
भागकर तो नहीं कह सकते, मेरे माँ बाप नहीं हैं, ये घर छोड़कर आ गए।
ओह, इसीलिए तुम्हारे साथ कोई बड़ा नहीं आया। ठीक है, जाने दो, एक दो बच्चे हो जाएंगे, उसके बाद सब ठीक हो जाएगा। वैसे इनके घर वाले शादी के लिए राजी क्यों नहीं हुए?
ये कौन सी मछली है? दिखने में बहुत सुंदर है।
वो ना, जब हम थाईलैंड टूर पर गए थे तब लिया था, उसे मैं प्यारी सोना कहकर बुलाती हूँ।
ओह सोना।
अच्छा, वैसे आप करते क्या हैं?
सोशल वर्कर हूँ।
अच्छा,
हे, लगता है वो लोग आ गए। हे, आ गए तुम लोग, आ जाओ, आओ आओ अंदर
कौन है?
उनके फ्रेंड्स हैं।
आओ।
ओह
हे, जरा संभल कर संभल कर। क्यों रे, स्कूल की छुट्टी मार ली क्या?
अरे स्कूल तो कभी भी जा सकते हैं, लेकिन आज का फंक्शन कैसे मिस करते?
ए बाला, तुमने ये घर कैसे खरीदा? तुम्हारे पास तो पैसे ही नहीं थे ना।
पापा ने पहले से ही खरीद रखा था, बस ले लिया।
अच्छा, तुम कहाँ काम करती हो?
मैं काम नहीं करती।
दिखने में तो पढ़ी लिखी लगती हो, फेल हो गई थी क्या?
मैं यूनिवर्सिटी की टॉपर थी। मुझे ना शादी के बाद घर का ख्याल रखना, बाला का ख्याल रखना, यही पसंद है।
I knew it. <laughs>
ए, मैंने कहा था ना, मैंने किसी को देखा था।
Come down. I said come down. Andrea, what are you doing here?
चाचा ji, चाचा जी, आप कैसे हो चाचा जी?
I told you so many times not to behave like this. कौन हो तुम?
हाँ, अरे मैं हूँ बाला। आप तो बिल्कुल बदल गए हो। हाँ?
हेलो, मैं तुम्हारा कोई चाचा वाचा नहीं हूँ। एंड्रिया,
मजाक मत करो चाचा जी, आप मुंबई में आ गए और बताया भी नहीं। अरे आप तो प्रिया से भी नहीं मिले ना। प्रिया, प्रिया, राम सिंह चाचा आए हैं।
एंड्रिया, अरे
प्रिया,
Andrea, why you want to shift here to there? I can not understand.
चाचा जी आप भी ना मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे हो?
हेलो, मैं तुम्हारा चाचा नहीं हूँ। I am not your चाचा, ओके?
मुझे भरोसा नहीं हो रहा है, आप बिल्कुल राम सिंह चाचा की तरह ही लग रहे हो।
हाँ तो क्या करना है?
चाचा जी आप ही हो ना?
<laughs> बाला, मैं पागल नहीं हूँ। I am not mad. Andrea, ये
आप पागल हो ये तो मैंने कहा ही नहीं।
मुझे अक्सर अकेले में बातें करते हुए देखकर मुझे पागल समझ बैठा है। मुझे तुम अपना चाचा बना के और अपनी बातों में उलझा के मुझे मेंटल हॉस्पिटल ले जाना चाहते हो, सही कहा ना?
आपको ये सब कैसे पता चला?
पता है,
आप यहाँ पर अकेले क्यों बात कर रहे थे?
मैं अकेले बात नहीं कर रहा था, अपनी वाइफ से।
तो फिर किससे बात कर रहे थे? ओह, आपकी वाइफ भी यहाँ है। कहाँ है वो?
मर गई है।
मर गई है ये बात हंसते हुए बोल रहे हो?
उसे मरे 2 साल हो गए।
उन्हें आप मिस करते हैं ना?
नो, मैं तो रोज बात करता हूँ। There she is, he is Bala, she is Andrea. Bala, Bala, तुम उसे नहीं देख सकते।
हाँ,
You can't see her.
मैं एक समाज सेवक हूँ।
जानता हूँ,
आपको कैसे पता?
अभी आपने ही तो बताया।
मैं अक्सर दिमागी कमजोर लोगों के केस को डील करता हूँ। एक बार मेरे साथ अस्पताल चलोगे तो वहाँ के डॉक्टर मुझे पर्सनली जानते हैं। वो आपको।
Andrea, why are you jumping? तुम ऐसे जंप करोगे तो इसे चोट लग जाएगी। You just behave yourself. Come, come,
sir मेरे साथ चलिए सर, सर चलिए ना sir.
come Andrea, come. अगली बार से ऐसा मत करना, ओके? बाला को बाय बोलो। बाय, अगली बार मिलेंगे बाला।
प्रिया, प्रिया कहाँ गई थी तुम?
मैं तो यही हूँ, तुम्हारे बुलाने का इंतजार कर रही थी, तुमने बुलाया ही नहीं
क्या कहा? मैंने नहीं बुलाया, मैं वहां से प्रिया प्रिया करके चिल्ला रहा था।
और मुझे सुनाई नहीं दिया।
आजकल तुम्हें मेरी बातें सुनाई नहीं दे रही है ना?
ये लीजिए आपका सामान।
Thank you.
Sir sir एक मिनट, लगता है कुछ मिस्टेक हो गई है सर। बिना बिल पे किए कुछ आ गया है सर, हमें चेक करना पड़ेगा।
हाँ ठीक है, चेक कर लो भाई, कुछ भी नहीं है। <laughs>
हमें मैडम का बैग भी चेक करना होगा सर, बस फॉर्मेलिटी है सर। सर इसी बैग में कुछ है, एक बार चेक करके देखता हूँ सर, प्लीज़ आइए सर।
आओ।
ये आपके बैग में कैसे आया?
पता नहीं।
अनजाने में गिर गया होगा सर।
ऐसे कैसे अनजाने में गिर गया? बैग को चेन से बंद किया गया है, जानबूझकर अंदर डाला गया है।
अरे सर आप तो ऐसे बोल रहे हो जैसे हम चोर हैं।
आजकल चोर ऐसे ही डिसेंट कपड़े पहनकर आते हैं सर।
ऐसा क्यों बोल रहे हो?
मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। ये आपका ही बैग है ना सर? और लिपस्टिक इसी में मिला ना?
देखिए सर, हमने इतनी सारी चीज़ें खरीदी हैं तो ये छोटी सी चीज़ चुराएंगे?
ये आपके बैग से मिला।
तो ठीक है, मैं पैसे दे देता हूँ।
तू मुझे चोर बोल रहा है?
अरे मैं पैसे दे रहा हूँ ना।
पैसों की बात नहीं है सर, चेक करते समय आपके बैग से निकला है तो आपने चोरी की है।
तू मुझे चोर बोल रहा है?
आप ऐसा चोरी कैसे कर सकते हैं? आगे से ध्यान रखिएगा।
ठीक है प्रिया, चलो चलते हैं।
भिखारी की औलाद,
प्रिया, प्रिया ये तुम क्या बोल रही हो?
आप तमीज से बात कीजिए।
उसने मुझे चोर कहा।
प्रिया क्या हुआ है तुम्हें?
ये देख देख कमीने, इतने पैसे तूने जिंदगी में कभी देखे हैं क्या?
प्रिया ये
मैं चोरी करूंगी? ये ले रख ले।
देखिए प्रिया क्या हुआ है तुम्हें?
इनसे कहिए तमीज से पेश आए।
अरे हाँ ठीक है, अब प्रिया, प्रिया चलो, अनजाने में बोल दिया उसने अनजाने में, ठीक है।
कुछ भी बोल रही है ये। हाँ, आप गुस्सा क्यों कर रही हैं? गुस्सा हमें भी आ सकता है
प्रिया, प्रिया सॉरी भाई, ये ऐसे कभी बोलती नहीं है बस।
क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है यहाँ? सर मैंने कुछ नहीं किया सर, इन्होंने चोरी की है और ऊपर से मुझे गंदी गंदी गालियां दे रहे हैं
सॉरी सर, सॉरी, मैं माफी मांगता हूँ। प्रिया चलो यहाँ से, प्रिया छोड़ो ये सब।
सर। ये चोरी करके जा रहे थे।
Priya please sir, sorry sir.
आप शांत रहिए प्लीज sir.
Priya चलो चलो यहाँ से।
Sir sorry sir.
Priya, Priya शांत हो जाओ। प्रिया कम, प्रिया, प्रिया, हे प्रिया पापा आए हैं, आओ चलकर मिलते हैं।
मैं नहीं आ रही,
इतने दिनों के बाद आए हैं ना प्रिया, मिलेंगे तो अच्छा लगेगा।
तुम ही मिल लो।
हमेशा तो इस टाइम पर घर पर होते हैं। देखो वो आ गए। अरे तुम दोनों कहाँ चले गए थे?
वो हम शॉपिंग चले गए थे।
ओह
अब जाकर आपका गुस्सा कम हुआ है क्या?
मैं अभी भी गुस्से में हूं।
वो तो दिख ही रहा है पापा, आप बहुत गुस्से में हो हाँ?
अरे क्या कर रहे हो? छोड़ो छोड़ो छोड़ो, अरे छोड़ो।
<laughs> हे ठीक है।
You bloody hell. Bala, I really miss this बेटा।
मी टू पापा, मी टू। ठीक है चलिए घर चलते हैं।
मैं सिर्फ तुमसे ही मिलने आया था।
पापा आप हमारे घर आएंगे सोचकर प्रिया इंतजार कर रही है।
नो, मुझे उससे मिलने की कोई इच्छा नहीं।
छोड़िए ना, बच्चे हैं, अनजाने में सब कुछ हुआ। आपको उसे माफ कर देना चाहिए।
आप उसे नहीं जानती हो।
जितना जानती हूँ इसलिए कह रही हूँ।
प्लीज।
ठीक है, आप दोनों बैठकर बात कीजिए, मैं जाकर प्रिया से मिलकर आती हूँ। ए प्रिया, तुम्हारे ससुर जी हमारे घर पर आए हुए हैं, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
रहने दो माँ, वो मुझसे नाराज हैं। उनका मुझसे मिलने का मन होता तो यहाँ मिलने आते।
<laughs> ठीक है, जाने दो, वो बड़े हैं, क्या हुआ जो नाराज हो गए? लेकिन तुम दोनों को उनसे माफी मांगनी चाहिए।
नहीं माँ, वो मुझसे जब भी मिलते हैं ऐसा कुछ बोल देते हैं जिससे मुझे दुख होता है।
वैसे प्रॉब्लम क्या है मुझे तो बताओ, मैं जाकर उनसे बात करती हूँ।
आप छोड़िए, जाने दीजिए, जाने दीजिए ना।
ठीक है, लेकिन बताओ तो। प्रिया, मेरे बेटे के यूएस चले जाने के बाद वो मुझे छोड़कर बहुत दूर चला गया है सोचकर मैं कई बार दुखी हुई हूँ, लेकिन तुम लोगों के आने के बाद मेरा सारा दुख खत्म हो गया। तुम मुझे क्या मानती हो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं तो तुम्हें अपनी बेटी की तरह मानती हूँ।
बाला, मैंने तुम्हारे लिए बड़े बड़े घर की लड़कियां देख रखी थी, बट तुमने कहा कि तुम एक लड़की से प्यार करते हो, मान गया। मेरे सारे सपने टूट गए। मैंने उस लड़की के परिवार से मिलने की बात की तो तुमने कहा कि वो अनाथ है।
पापा वो बात नहीं,
चाहे जो भी हो, मैं तुम्हारा बाप हूं, सब कुछ ऐसे ही नहीं छोड़ सकता मैं। इसलिए उस लड़की के बारे में, उसके परिवार के बारे में थोड़ी छानबीन की मैंने। बाला, उसकी मां की तरह अगर उसे भी कुछ हो गया तो तुम क्या करोगे बेटा?
ऐसा कुछ नहीं होगा पापा।
प्लीज प्लीज बाला, तुम हमेशा खुश रहो बाला, बस मेरी यही एक इच्छा है ना, प्लीज अंडरस्टैंड मी।
मेरे पैदा होते ही मेरी माँ मर गई। ये फोटोज़ नहीं होते तो मुझे ये भी नहीं पता चलता वो दिखती कैसी थी। ये मेरी माँ की डायरीज़ हैं, इन्हें पढ़कर ही उनके बारे में जाना है मैंने। कभी ना कभी मैं ज़रूर पढ़ूंगी, यही सोचकर उन्होंने शायद लिखा था। मेरे साथ नहीं है फिर भी वो मेरी बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है। मेरे मम्मी पापा ने लव मैरिज की थी। उनकी दुनिया बहुत खुशहाल थी, लेकिन वो बहुत दिन नहीं चला। उनकी प्रेगनेंसी के बाद वो थोड़ा थोड़ा बदलने लगी थी, वो पागल होने लगी थी।
खिलखिलाती सी लड़की बाद में शांत हो गई थी। अचानक गुस्सा करने लगी थी, डरने लगी थी। वो कहती थी उन्हें कुछ दिखता है। सिर्फ उन्हें आवाजें आने लगी जो किसी को सुनाई नहीं देती थी। जैसे जैसे दिन गुजरते गए पागलपन बढ़ता गया। लोगों ने कहा उनकी प्रेगनेंसी ही इन सब का कारण है। बच्चा गिराने की भी कोशिश की, लेकिन मेरी माँ नहीं मानी। सबने भगवान से बहुत प्रार्थना की, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। डिलीवरी डेट भी नज़दीक आने लगी तो वो और भी पागल हो गई। कोई नज़दीक नहीं आता था उनके। आखिर में मेरे पापा भी माँ को छोड़कर चले गए। मैं पैदा हुई और मेरी माँ मर गई। कुछ दिन तो मेरे रिश्तेदारों ने मुझे पाला, उसके बाद आश्रम भेज दिया।
लेकिन तुम्हारी माँ को ऐसा हुआ क्यों था?
लोग तो यही कहते थे कि वो प्रेग्नेंट हुई थी इसलिए पागल हो गई।
जब तुम प्रेग्नेंट होगी तो तुम भी पागल हो जाओगी, इस बात से तुम्हारे ससुर जी डर रहे हैं।
ये भी एक वजह है।
तो दूसरी वजह क्या है?
मैं बहुत कॉम्प्लिकेशंस के साथ पैदा हुई थी। ये बात मुझे बड़े होने के बाद पता चली।
कैसे कॉम्प्लिकेशंस?
मेरे बच्चे की थैली में प्रॉब्लम है, वो ठीक से फॉर्म नहीं हुई है। मैं कभी माँ नहीं बन सकती। मैं बच्चे पैदा नहीं कर सकती, इसका दुख मनाऊं या फिर मेरी माँ की तरह पागल नहीं होंगी, इस बात की खुशी मनाऊं, समझ नहीं आता।
रोना मत, रोना मत, रोना मत बेटा, चुप हो जाओ।
I am sorry, तुम्हारे पापा से मुझे मिलना चाहिए था। I am sorry. उस दुकान पर मैंने ऐसा बिहेव क्यों किया मुझे नहीं पता, पर मुझे वैसा नहीं करना चाहिए था। कल मैं वहां जाकर उनसे सॉरी कह दूंगी। तुम बहुत परेशान हो गए थे, मैंने देखा था। I am sorry.
तुम्हें मुझे सॉरी बोलने की जरूरत नहीं है प्रिया।
मैं जानती हूँ। I am sorry.
माँ, यहाँ क्या कर रही हो माँ?
तुमसे मिलने का मन किया। ये क्या, तुम परेशान क्यों लग रही हो?
उसने मुझे चोर कहा।
किसने कहा ऐसा?
सब कहते हैं।
तुमने चोरी की थी क्या? <laughs> अच्छी तरह मुझे सोचकर बताओ।
नहीं, चोरी नहीं की।
एक बार सोचकर देखो। प्रिया, किसने चोरी की?
मुझसे वो रंग चुराए बिना नहीं रहा गया।
कैसा लगा था चोरी करते समय?
उस समय अंदर एक बिजली सी दौड़ रही थी।
ठीक है, आओ मैं तुम्हें एक जगह लेकर चलती हूँ।
अपनी डायरी में आपने एक जगह के बारे में लिखा है, वही है क्या? कहाँ है वो जगह?
यही है।
मुझे नहीं दिख रही।
अपनी आंखें बंद करो। क्या सच में तुम्हें उस जगह पर चलना है?
कौन है ये सब? यहाँ क्या कर रहे हैं?
ये सब मेरी तरह है। इन्हें भी बांधकर रखा करते थे और अकेला छोड़ दिया करते थे। जो भी हुआ वो इन्हें कुछ याद नहीं। बस इसी जगह ने इनको खुशी और शांति दी है। यहाँ रहना इन्हें बहुत पसंद है, इसलिए यहाँ से कोई भी वापस नहीं जाना चाहता और बस इसीलिए मैं भी यही रह गई।
तुम भी शांति से आखिर तक यहाँ पर रह सकती हो। प्रिया, तुम सपना नहीं देख रही हो, ये जगह सच में है।
बाला, कल मैंने एक सपना देखा। बहुत बड़ा जंगल था, मैं उसमें चली जा रही थी। माँ भी साथ थी। वहाँ बहुत सारी लेडीज थीं, पर सबकी सब फॉरेनर्स थीं। बीच में एक लेक भी था, उसके ऊपर एक पेड़ हवा में तैर रहा था। मैंने आज तक ऐसी जगह कभी नहीं देखी। एक मिनट के लिए वो सपना था या सच था, यही समझ नहीं आ रहा था मुझे। मेरी माँ के अलावा वहाँ सब कुछ नया सा लग रहा था, बहुत रियल लग रहा था। लेकिन ए, मैं अकेले बोली जा रही हूँ, तुम बस सो रहे हो।
तो तुम ऐसा करोगी क्या मेरे साथ?
हाँ, मैं करूँगी।
प्रिया, मैं कल रात ठीक से नहीं सोया, मुझे परेशान मत करो।
उठो।
जाओ। प्रिया, तुम जानबूझकर बर्तनों को ऐसे गिरा क्यों रही हो? मैंने सॉरी कहा ना तुमसे।
ए, मैंने नहीं गिराया, अपने आप नीचे गिर गए। जब देखो तब मुझ पे चिल्लाते रहता है। मैंने कहा ना मैंने नहीं किया। सुबह से इतना काम कर रही हूँ मैं, लेकिन खुद तो बस सो ही जा रहा है। इस घर में सब काम मुझे अकेले करना पड़ता है। थोड़ी सी हेल्प कर देगा तो क्या जाएगा उसका। जब देखो तब काम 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 कहकर।
प्रिया, अगर मैं वहां आया तो बहुत बुरा होगा, याद रखना।
ए, मैंने कहा ना मैंने कुछ नहीं किया।
बाला, बाला, तुम्हें कोई आवाज सुनाई दी क्या?
तुम्हें भी सुनाई दिया क्या? जैसे कोई नीचे गिरा हो।
नहीं देवी, कुछ भी नीचे नहीं गिरा, तुम सो जाओ।
सुनाई नहीं दिया? मुझे सुनाई दिया, मुझे सुनाई दिया, मुझे सुनाई दिया, मुझे सुनाई दिया।
प्रिया, क्या हुआ?
माँ जी, आप कब आई?
क्या हुआ, तुम इतनी डरी हुई क्यों हो?
कुछ नहीं, मैं कुछ सोच रही थी। क्या हुआ माँ, आपकी आंखें नम क्यों हैं?
वो क्या है ना प्रिया, मैंने एक प्यारी सोना नाम की मछली पाली हुई थी, वो गायब हो गई है।
ओह, वो मछली सोना मर गई?
मैंने कहा वो गायब हो गई है और तुम मर गई ऐसा क्यों कह रही हो?
ओह, आपने कहा गायब हो गई, सॉरी।
क्या हुआ, तुम ऐसे क्यों खड़ी हो?
कुछ नहीं।
मैंने उसे बहुत प्यार से पाला था। तुमने जो लिपस्टिक लगा रखी है उसे देखकर मुझे मेरे सोना की याद आ रही है।
लिपस्टिक? मैंने तो कोई लिपस्टिक नहीं लगाई। हाँ? हाँ?
क्या हुआ प्रिया, उसमें क्या ढूंढ रही हो? रात को ठीक से सोई थी ना?
प्रिया, तुम रूम पर आई थी तो मैंने ठीक से ध्यान नहीं दिया। तुमने लिपस्टिक लगा रखी थी क्या? दुकान पे जो देखी थी उसी कलर की लग रही थी।
लिपस्टिक? मैंने तो नहीं लगाई।
नींद में देखा था तो जाने दो। तुम किसी सपने के बारे में बात कर रही थी ना?
हाँ सपना, वो मैं ऐसे ही बोल रही थी। आजकल मेरी बातों पर ध्यान नहीं देते ना, इसलिए चेक कर रही थी मैं।
झूठी,
<laughs> मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं ठीक हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
बिना बोले क्यों चली गई थी? पूरे अपार्टमेंट में मैं तुम्हें ढूंढ रहा था।
मैं लिख कर गई थी ना कहाँ जा रही हूँ।
क्या बात है, अचानक तुम मंदिर चली गई?
कुछ नहीं, बस ऐसे ही चली गई।
नहीं, तुम काफी दिनों से अजीब सी रहने लगी हो। मुझे कोई बात बताती ही नहीं हो। बोलो ना, मुझे बताने में क्या है?
ऐसा कुछ नहीं है,
नजर मिलाकर बात भी नहीं कर रही हो।
मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं होश में ही हूँ, ठीक है? ए, इतना फास्ट क्यों चला रहे हो?
ए, ब्रेक नहीं लग रहा है।
थोड़ा आराम से चलाओ, मजाक मत करो।
प्रिया, सच में मैंने कुछ नहीं किया। प्रिया, ब्रेक सच में नहीं लग रहा है।
बाला संभल के कुछ करो बाला, बाला प्लीज कुछ करो।
प्रिया एक मिनट, प्रिया, प्रिया ब्रेक सच में नहीं लग रहा है। सॉरी बॉस। अरे ऐसा क्या हो गया? क्या हो रहा है ये?
जब देखो तब मजाक सोचता है तुम्हें।
<laughs>
कितना डर गई थी मैं।
अरे दत्त जाओ, छोटी सी बात पर डर रही हो। ठीक है चलो कहीं शॉपिंग पर चलते हैं।
अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम,
अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम।
तुम्हें पाकर जमाने भर से रिश्ता तोड़ देंगे हम, अगर तुम मिल जाओ। प्रिया, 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 क्या हुआ?
चलो
ए प्रिया,
बात मत करो, बाहर चलते हैं, चलो।
बाहर क्यों चलना है? वहां पर क्या है प्रिया?
हाँ? तुम्हें वहां कुछ नहीं दिख रहा है क्या? हाँ, मत जाओ बाला,
प्रिया, प्रिया रुको प्रिया, मैं देख रहा हूं।
बाला मत जाओ, बाला रुक जाओ, बाला वहां खड़े मत रहो, बाला, बाला जल्दी आओ, बाला यहाँ आओ जल्दी, तो पहले यहाँ आओ, आओ बाला।
प्रिया यहां कुछ नहीं है। प्रिया वहां कुछ नहीं है प्रिया, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। क्यों इतना डर रही हो प्रिया?
तुम्हें क्या सच में वहां कुछ दिखाई नहीं दे रहा? एक बड़ा सा सांप है,
सांप?
सफेद रंग का। डर गए ना? हमेशा तुम ही मुझे डराते रहते थे ना, तो इस बार मैंने तुम्हारे साथ मजाक किया। <laughs>
मजाक किया था? मैं तो सोच रहा था वहां सच में कुछ है।
जब तुम मजाक करते तो मैं भी डर जाती हूँ ऐसे ही। चलो जाओ।
मुझे भी सांप दिख रहा है।
कहाँ? मैंने तो मजाक किया था, तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो ना? क्या सच है और क्या झूठ, कुछ समझ नहीं आ रहा।
तुम्हारी तरह मुझ में भी कई बदलाव आए थे। वो जानकर ही तुम्हारे पापा मुझे छोड़कर चले गए।
बाला ऐसा नहीं है।
वो तो मैं जानते ही हूँ। माँ की बातें नहीं मानोगी, तुम मेरे साथ रहो, इसलिए मैं तुम्हें।
प्रिया, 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 मुझे देखो। प्रिया, प्रिया देखो मुझे। प्रिया तुम बहुत गहरी नींद में हो।
उसकी बातें मत मानो प्रिया, ये सपना नहीं है, तुम्हें यही आना है, यही आना है प्रिया।
प्रिया तुम नींद में हो। प्रिया, प्रिया, प्रिया सुनो। प्रिया तुम मुझे सुन रही हो? प्रिया, प्रिया, प्रिया उठो। प्रिया यहाँ देखो।
तुमने मेरी बात नहीं मानी, तुम्हें बहुत परेशानी होगी।
प्रिया, प्रिया देखो मुझे। प्रिया अपनी आंखें खोलो। प्रिया देखो मेरी तरफ।
बाला, हम यहाँ कैसे आए?
कुछ नहीं हुआ है, चलो घर चलते हैं।
नहीं, हम यहाँ कैसे? कब आए यहाँ?
प्रिया देखो, यहाँ बात मत करो, घर जाकर बात करते हैं, चलो। अचानक नींद से उठकर देखा तो तुम मुझे नहीं दिखी, और जब मैं ढूंढने निकला तो तुम अकेले बात करती हुई जा रही थी।
नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो।
मैं क्यों झूठ बोलने लगा? तुम अपने कपड़ों को तो देखो, सीधे बेड से उठकर आ गई हो।
बाला, तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगे ना? प्रॉमिस करो।
प्रिया
प्रॉमिस करोगे या नहीं?
प्रॉमिस।
स्टोर रूम का कबर्ड कुछ दिनों से बंद है। जानते हो क्यों बंद है? उस दिन लिपस्टिक चोरी करते पकड़ी गई थी और अगले दिन उसी शॉप से जाकर दूसरी लिपस्टिक चोरी की। इस रंग को देख लूं तो उसे अपना बना लूं ऐसा लगता है।
ये सब कब से हो रहा है?
मेरे साथ क्या कब से हो रहा है मुझे कुछ नहीं पता। अचानक होश आता है तो मैं किसी नई जगह पर होती हूँ। मैं वहां कैसे पहुंची ये नहीं पता। उस दिन सच में मैंने वहां पर सांप देखा था। मुझे दिखा था लेकिन तुम्हें नहीं दिखा। मुझे सुनाई देता है लेकिन बाकियों को सुनाई नहीं देता। मेरी माँ की तरह मैं भी पागल हो रही हूँ।
प्रिया, प्रिया तुम रो मत प्रिया। हाँ, कुछ नहीं होगा तुम्हें। हे प्रिया, तुम्हें कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तुम अपनी माँ के बारे में सोच रही हो ना, इसलिए तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है। बहुत कंफ्यूज हो चुकी हो। कुछ नहीं हुआ है।
तुम मुझे झूठ बोलोगे तो मुझे पता चलेगा। कुछ दिनों से तुम मुझे नोटिस भी कर रहे हो, पर मुझे डर था तुमसे कहूंगी तो तुम छोड़ दोगे मुझे।
तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं तुम्हें छोड़कर चला जाऊंगा? प्रिया, तुम्हें याद है ना जिस दिन हम दोनों पहली बार मिले थे वो दिन याद है ना प्रिया? उस दिन बहुत से बादल आ गए थे जैसे बारिश होने वाली हो, लेकिन बारिश नहीं हुई, बस हवा चल रही थी। और तब कुछ तो मेरे ऊपर गिरा था। अगर वो नहीं गिरता तो मैं तुम्हें देख भी नहीं पाता। और जब गौर से देखा तो तुम खड़ी थी। एक मिनट के लिए मैं ऐसे ही खड़ा रहा। पहली नज़र का प्यार, तब तक मुझे उस पर भरोसा ही नहीं था। तुमसे पहले भी मिलकर बात कर चुका हूं, वैसा एहसास। उस हवा और बादलों के बीच तुम मुझे एक परी जैसी लगी, उसे मैं भूल नहीं सकता। मेरे दिल में समंदर की लहर आ उठी थी। उस समय तुमसे बात करने आया तो कैसा लग रहा था पता है? कैसे एक लड़की को देखते ही प्यार का इजहार कर दूं। मेरी एक आशा थी कि तुम्हें भी तब वैसा ही लगा होगा। वापस जाने के बारे में सोचा था, तब तुम्हारे कदमों की आहट हुई। तुम भी मुझे देखने चली आई थी। तुम्हें देखकर कई दिनों से जिसे ढूंढ रहा था वो चीज़ मिल गई हो ऐसा लगा था। मुझे तुम्हारी आंखों में दिखा था, तब तुम्हें भी ऐसा ही लगा होगा सोचकर तुम्हें छूने का मन किया। तुमने खुद अपना हाथ बढ़ाया। जिस समय मैंने तुम्हें छुआ था उस पल मैं सब कुछ समझ गया था। और तब मैंने फैसला किया कि तुम्हें अपनी बाहों में भरकर देखता रहूं। तब मैंने फैसला किया कि तुमसे दूर एक पल के लिए भी नहीं जाऊंगा।
क्या करूं क्या न करूं, कर शुरू मेरे संग जो तुम हो, खुशी कभी न कम हो। जी करे बाहों में ले लूं, हुस्न से तेरे मैं खेलूं, रोको ना जज्बात को, समझो जरा हालात को। तू है मेरी जान, प्यारा सा।
बचाओ, बचाओ, बचाओ!
प्रिया, वहां क्यों खड़ी हो? मेरे पास आओ। इस दुनिया में खुश रह सकते हैं। वहां तुम्हारा कौन है? यहाँ आओ प्रिया, तुम अपनी माँ के साथ खुश रह सकती हो। आओ आओ, इस खिड़की को पार करके आ जाओ प्रिया। तुम आखिर तक यहीं पर खुश रहोगी। आओ आओ प्रिया, प्रिया आ जाओ प्रिया, आओ।
नहीं, ये सच नहीं है। मैं नहीं आऊंगी। मेरे लिए बाला है, मैं उसे छोड़कर नहीं आ सकती। मुझे मेरी माँ नहीं चाहिए।
प्रिया, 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 दरवाजा खोलो। प्रिया, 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 क्या हुआ? प्रिया, प्रिया, वहां पर क्या है? प्रिया, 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 मुझे देखो ना। प्रिया, क्या हुआ प्रिया, ऐसे क्यों बैठी हुई हो? ए, ये क्या है, खून निकल रहा है।
तुम ही तो थे जिंदगी मेरी, किस दुनिया में तुम खो गए। जाग जाओ हो गई देरी, क्यों ऐसे तुम हो गए। तुम तो थे चंचल सबसे।
मौत से बड़ा डर क्या होता है तुम्हें पता है? मेरे मरने के बाद ये दुनिया तो मुझे जलाकर चली जाएगी। तुम अपने पापा की बताई लड़की से शादी करके खुश रहोगे और सब मुझे भूल जाएंगे।
मैं तुम्हें भूल जाऊंगा ये सोच रही हो?
तुम किसी और से शादी कर लोगे तो मैं तुम्हें गलत नहीं समझूंगी।
Thanks Priya, thanks. अरे बाप रे, ये तो आ गया। अरे यार, गया, सब गया। ये आ गया। सोचो सोचो अब क्या करेगा बाला, सोचो अब क्या होगा। कुछ तो करना ही होगा, कुछ तो करना होगा।
क्या हुआ?
हाँ? प्रिया, प्रिया अब तुम्हें ही मुझे बचाना होगा। प्लीज मेरी कुछ हेल्प करो प्रिया। मैं जाकर छुप जाता हूँ, उसने पूछा तो नहीं कह देना, ठीक है ना? ठीक है ना?
कौन आया है? क्यों छुप रहे हो?
वो कहने का, वो सब बताने का भी टाइम नहीं है। तुम जाकर दरवाजा खोलो, मैं छुप जाता हूँ। इसे पकड़ो। प्रिया, प्रिया क्या कर रही हो?
हाँ, हाँ,
प्रिया
अंदर
अंदर?
हाँ, कोई है। हाँ, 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 हाँ।
प्रिया कोई भी तो नहीं है यहाँ पर। प्रिया, प्रिया किसे देख रही हो? कोई भी तो नहीं है यहाँ। प्रिया, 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 प्रिया उठो, उठो प्रिया, प्रिया आंखें खोलो। प्रिया, प्रिया, क्या हुआ प्रिया? प्रिया क्या हुआ? क्या ढूंढ रही हो प्रिया?
बाला, मुझे छोड़कर कभी मत जाना।
प्रिया मैं कहीं नहीं जाऊंगा, तुम डरो मत।
नहीं, कहीं मत जाना बाला।
मैं तो तुम्हारा ही फोन उठा रहा था।
नहीं, कहीं मत जाओ।
ठीक है, तुम खुद ही उठाओ।
हेलो।
प्रिया मैंने बात तो कर ली है, कोई प्रॉब्लम नहीं है और डरने की भी कोई बात नहीं है। तुम तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें थोड़ी देर में पिक। प्रिया, प्रिया,
कौन हो तुम?
मैं हूँ प्रिया, बाला। ए, वो नहीं है, मैं हूँ बाला। मैं भी बाला ही हूँ। बाला, मैं हूँ तुम्हारा प्यार। अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे। <laughs> डर गई ना? जब देखो हमेशा भय भय करके डराती रहती थी ना, इसलिए अब मैंने डरा दिया। बहुत बड़ा जंगल था, मैं चलती जा रही थी, वहाँ बहुत सारी लेडीज थी। हाँ, सब फॉरेनर्स थी। मैंने ऐसा कभी नहीं देखा है। मैं अकेली बोले जा रही हूँ। अगर तुम मिल जाओ और तुम सो रहे हो, जमाना छोड़ देंगे हम। वहाँ खड़े मत रहो, यहाँ आ जाओ बाला। वहाँ खड़े मत रहो, कह रही हूँ ना। एक के साथ रहने के बजाय हम सभी के साथ रह सकती हो, मजा आएगा। मुझे छोड़कर कहीं मत जाना बाला, मेरे साथ ही रहो बाला। मुझे तुम्हारे पापा से मिलना चाहिए था, सॉरी, सिक्योरिटी वाले से झगड़ा नहीं करना था। मैंने तो बस मजाक किया था, अब तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। Happy birthday. इसने तो चाकू मार दिया। अरे कुछ नहीं है तो ठीक है। मारो मारो।
मारो ना।
हाय।
हाय, मुझसे ही बात कर रहे हो ना?
हाँ भाई, तुमसे ही बात कर रहा हूँ।
हम अक्सर ऐसे मिल ही जाते हैं ना। मेरा पीछा कर रहे हो क्या?
हेलो,
मैं तुम्हारा पीछा क्यों करूँगा?
किया फ़ोन? हाँ बाबा पहुँच रही हूँ।
वो क्या है, मेरे पापा ऐसी हरकतें अक्सर करते रहते हैं, इसलिए पूछ लिया।
हाँ हाँ जल्दी पहुँचूँगी।
तुम्हारे पापा लॉयर है ना?
अब रखो ना फ़ोन।
हाँ, मेरे पापा लॉयर है, ये आपको कैसे पता?
क्या कह रहे हो? ना
तुम्ही ने तो उस दिन शॉप पे बताया था।
बहुत मारूंगी, सच में बहुत मारूंगी।
उस दिन मैंने ये सब नहीं कहा था।
हाँ बाबा, बाबा।
अच्छी तरह सोच कर देखो, तुमने ही कहा था।
नहीं, मैंने ऐसा नहीं कहा सर।
हाँ सुनना।
कौन है सर आप, और इस तरह मेरा पीछा क्यों कर रहे हो?
हाँ हाँ उसने फ़ोन किया था।
हाँ, मैं तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा।
हाँ उसी से मिलने जा रही हूँ।
तुम इस ऑटो में बैठोगे, मुझे क्या पता था।
सुनना, किसी को बताना मत। हाँ तुझे मेरी कसम।
मुझे इस कोइंसिडेंट में भरोसा नहीं है।
चुप है यार, ना, क्यों छेड़ रही है मुझे?
हम ऐसे अक्सर मिलते हैं तो उसकी कोई ना कोई वजह होगी।
चल मैं रखती हूँ फ़ोन, बाय।
कैसी वजह?
पता नहीं। आपका घर आ गया, हम दोबारा मिलेंगे। Bye, see you. Bala, bye.
हाँ? हाँ? प्रिया, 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 कहाँ हो तुम? प्रिया, प्रिया, ये क्या हुआ है तुम्हें? प्रिया, प्रिया, इस तरह यहां पर।
तुम मुझे छू नहीं सकते, तुम मुझे छू नहीं सकते, तुम मुझे छू नहीं सकते, तुम मुझे छू नहीं सकते।
प्रिया!
हाँ, बाला,
लगता है फ्यूज चला गया है, मैं जाकर टॉर्च लेकर आती हूँ।
नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है। इस घर में भूत जैसा कुछ नहीं है, सब कुछ ठीक है।
अच्छा, फिर अचानक से वो साड़ी, सिंदूर और अंगूठी कहाँ से आ गई?
वो सब जो तुम्हारे घर पे काम करते हैं उनका हो सकता है।
मेरे घर? अरे नहीं, मैं और मेरे हस्बैंड के अलावा और कोई नहीं रहता।
अगर फिर भी कोई शक हो तो मंदिर के पुजारी से कह के पीतल की प्लेट मांगना, वो पूजा करके प्लेट तुम्हें दे देंगे। उसे लेकर घर के सामने गाड़ देना, सब ठीक हो जाएगा।
अगर मैं उस प्लेट को लाकर गाड़ दूंगी तो कोई भूत नहीं आएगा ना?
कौवा भी आने से डरेगा।
इस घर में भूत प्रेत नहीं है, यही कह रहे हो ना?
हाँ, यही मेरे हस्बैंड हैं।
ओह नमस्ते सर।
वहां जाके सब कुछ छू के देखा और ढूंढा भी, तो तुम्हें कैसे पता कि इस घर में भूत नहीं है?
इस दुनिया में हर चीज़ का उससे जुड़ी कुछ यादें होती हैं, चाहे वो इंसान हो या कोई चीज़। उसे किसने बनाया, किसने यूज़ किया या किसने तोड़ा, ये बातें मैं छूकर बता सकता हूँ।
अच्छा, और उसके अलावा?
आपने सुना होगा कि बिल्लियों और कुत्तों को भूत दिखाई देते हैं, उसी तरह मुझे भी आत्माएं दिखाई देती हैं।
<laughs> तुम इंसान की पैदाइश हो या किसी जानवर की?
ये क्या कह रहे हैं?
तुम पागलों जैसी बात मत करो। तुम जैसे इंसानों को देखकर ही इन जैसे लोग उन्हें बेवकूफ बनाते हैं। ऐसे लोगों को तो बीच सड़क पे खड़ा करके पत्थर से मारना चाहिए। भगवान है और वो तुम्हारी जिंदगी बना देंगे, सब कुछ ठीक हो जाएगा, ऐसा कहकर तुम मासूम लोगों को बेवकूफ बनाते हो। तुम कैसे ऐसे काम की कमाई खा पाते हो?
इस बारे में मंदिर में जाकर पूछा तो उन्होंने इन्हीं के बारे में बताया।
बेवकूफ, मैं कह रहा हूं भगवान है ही नहीं, और तू मंदिर की बात कर रही है। इसे पैसे देकर रफा दफा कर।
आपको क्यों भगवान पे विश्वास नहीं है, क्या मैं जान सकता हूँ?
तुम ये कैसे कह सकते हो कि भगवान है? इस दुनिया को देखो, जितने अन्याय हो रहे हैं उसे देखो, तुम्हें लगता है भगवान है?
अगर हम गलती करें कोई पूछने वाला नहीं है। भगवान पे भरोसा न करके अन्याय करने वालों के वजह से ही ये दुनिया ऐसी है।
ए, तुम मुझे गलत बोल रहे हो।
गलत करो तो तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, इसलिए आप अपनी वाइफ के गैर हाजिरी में घर पे अपने ऑफिस में काम करने वाली लड़की को लाकर <laughs> एंजॉय करते हैं। <laughs> सही कहा ना? <laughs> और वो बाल आपके असिस्टेंट जूली का है और अंगूठी आपकी ऑफिस असिस्टेंट राम्या का। Nice and tall, this tall, very good looking girl. हाँ, बोलना भूल गया, ये टेबल इसलिए टूट गया क्योंकि आप और आपकी साली इस पे एक साथ बैठ गए थे और वो बेचारी इन सब से अनजान आपकी वाइफ बाल और अंगूठी देखकर घर में भूत है समझ बैठी। Chewing gum? <laughs> Okay.
Sir,
हाँ, अब
आप मेरे हस्बैंड की बातों का बुरा मत मानिए, ये थोड़ा तीखा जरूर बोलते लेकिन दिल के बहुत अच्छे हैं।
अरे मैंने इनकी किसी बात का बुरा नहीं माना। अब Thank you.
ये लीजिए।
<laughs> चलता हूँ सर, चलता हूँ। हाँ।
मैं यहीं रुक जाती हूँ, मेरा वहाँ कोई नहीं है। मैं सब कुछ भूलना चाहती हूँ। इन सब की तरह मैं भी यहीं रहना चाहती हूँ।
क्यों नहीं?
मैं यहीं रुक जाऊंगी, मैं वापस नहीं जाऊंगी, वापस नहीं जाऊंगी, मैं यहीं रुक जाऊंगी, मैं वापस नहीं जाऊंगी।
किसी दुनिया के बारे में कह रही थी ना, बताओ मुझे। वो कैसी दुनिया है और कहाँ है? तुम्हारी माँ वहां पर है, वो बुलाती है, ऐसा कह रही थी ना? लेकिन तुम वहां क्यों जाना चाहती हो? बोलो प्रिया।
बाला, ये तुम्हारी जिंदगी है बेटा, कोई मजाक नहीं।
पापा, मैं उसे नहीं छोड़ सकता पापा। उसका सब कुछ मैं ही हूं, उसकी जिंदगी का सहारा हूं मैं। अगर उसे छोड़ दूंगा तो मेरे जीने का भी कोई मतलब नहीं रहेगा।
अच्छा, क्या अब भी तुम पिंक कलर को देखती हो तो कुछ होता है? ऊपर देखो, पिंक लाइट, उसे देखकर तुम्हें कुछ महसूस हो रहा है?
एक पति के नाते, एक सोशल वर्कर के नाते, एक इंसान के नाते भी मैं हार जाऊंगा पापा।
ऐसे चुप रहने से कुछ नहीं होगा प्रिया। Say something. प्रिया, यहाँ देखो, तुम्हारी माँ के साथ जो भी हुआ वो अलग बात थी। तुम्हारे साथ ऐसा होगा ये जरूरी नहीं है। Trust me Priya, it's just your imagination.
एक बेटे की तरह तुम कब के हार चुके हो बेटा।
पापा, पापा रुकिए पापा।
आंटी क्या हुआ, इतनी डरी हुई क्यों लग रही हो?
प्रिया, वो ऊपर।
आंटी आप क्या बोल रही हो, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ऊपर चल रही थी, ये सब आप क्या बोल रही हो?
मैं सच बोल रही हूँ बाला, मैंने देखा वो कुछ अलग ही है। देखो, इस मैटर में मैं तुम्हारी कोई हेल्प नहीं कर सकती। प्लीज बाला, उसे यहां से ले जाओ।
Aunty.
No Bala, I am really sorry. वो कोई और ही है, कोई और ही है।
प्रिया, प्रिया, प्रिया ब्रेक नहीं लग रहे। प्रिया, प्रिया सच बोल रहा हूँ प्रिया, इधर देखो प्रिया, प्रिया प्लीज प्रिया मेरी तरफ देखो प्रिया, प्रिया ब्रेक, प्रिया।
क्या है ये?
Excuse me,
कब से कोशिश कर रहे हैं।
सर गाड़ी का दरवाज़ा खोलने
excuse me,
हाँ पता है।
की कोशिश कर रहे हैं, एक बार दरवाज़ा खुल जाएगा तो बॉडी को हम पोस्टमार्टम के लिए भेज
और ये फॉरेंसिक वाले भी कितनी देर से लगे हुए हैं, देखते हैं। अरे
excuse me,
सकते हैं। अरे क्या कर रहे हो?
अरे कहाँ जा रहे हैं आप, दिख नहीं रहा क्या?
मैं हूं लॉयर राघवन। मुझे आपने फोन किया था सर।
हाँ तो ये आपकी गाड़ी है ना?
यहाँ पे क्या हुआ सर? गाड़ी तो मेरी है, लेकिन हुआ क्या?
ये आपने कार दी किसको थी?
मेरा बेटा ही चलाता है आजकल। क्यों, हुआ क्या सर?
थोड़ा वेट कीजिए आप।
Sir please let me inside. हुआ क्या, मुझे देखना है।
अरे नहीं जा सकते आप, यहीं रुकिए।
कहा ना आप थोड़ा वेट कीजिए, वहां काम चल रहा है।
ए चलो सब पीछे हटो, पीछे हटो, यहाँ कोई movie चल रही है क्या? चलो पीछे हटो।
अरे उधर साफ करो, उधर से।
सर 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 मुझे जाने दीजिए सर, सर सर मुझे जाने दीजिए सर।
पीछे रहिए, हर काम का एक प्रोसीजर होता है।
धीरज रखिए,
आप भी लॉयर हैं, समझिए।
हाँ, मैं एक लॉयर हूँ, फिर भी एक बाप भी हूँ सर, बाप भी हूँ सर मैं। प्लीज जाने दीजिए सर, सर
रुक जाइए,
आप आगे नहीं जा सकते।
sir please सर
रुक जाइए।
दरवाजा खुल गया।
sir जाने दीजिए सर, sir please sir.
कौन है अंदर? एक ही लाश है क्या?
मुझे तो उल्टी आ रही है।
ये चाचा उसके पिताजी हैं क्या? बहुत खतरनाक एक्सीडेंट हुआ है। हाँ देखो ना, वही तो। हाँ वही तो,
अब पुलिस को पकड़ना चाहिए।
आपका बेटा जिंदा है।
हम क्या कर सकते हैं?
हाँ यार, हम लोग निकलते हैं।
हाँ ऊपर वाला जो करे वही सही। कोई क्या कर सकता है?
रात को मुझे नींद नहीं आएगी।
हाँ दारू पी के चलाता होगा, वरना एक्सीडेंट कैसे होगा?
Good morning.
नमस्ते सर।
हे एंड्रिया, आ गई तुम? मैंने ध्यान ही नहीं दिया। Give me your hand.
क्या हुआ तुम्हें? उदास से लग रहे हो?
Nothing Andrea,
कुछ दिनों से तुम सोच में डूबे हुए हो, मुझे कुछ बताते नहीं, क्या बात है?
ऐसा कुछ नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। Hey Andrea, Andrea, Andrea. Okay, बताता हूँ। कुछ दिनों से कुछ बातें हैं जिसे मैं महसूस कर रहा हूँ। आज भी मैंने कुछ ऐसा ही अजीब महसूस किया। उसे छूने के बाद मुझसे कुछ महसूस ही नहीं किया गया। आज तक मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ।
वो मौसम मुझसे कुछ कह रहा था। लगता है जल्दी ही कुछ बड़ी घटना घटने वाली है।
अच्छी या बुरी?
मुझे नहीं पता।
Hi Solomon,
Hi father, how are you?
अपनी वाइफ से बातें कर रहे हो क्या?
हाँ फादर, एंड्रिया से ही बात कर रहा हूँ। हाँ हाँ ओके, एंड्रिया आपको हाय बोल रही father.
Hi. Okay okay, carry on.
Thanks father, bye. You see Andrea, मैंने जो कुछ भी कहा उसे लेकर टेंशन मत लेना, वो कोई बड़ी बात नहीं है। ओके?
बाला बैठो बैठो बैठो, प्लीज लेट जाओ, स्ट्रेन मत लो प्लीज।
क्या हुआ था पापा? मुझे ये घाव कैसे लगा?
वो सब बाद में बताऊंगा, पहले तुम रेस्ट करो, मैं जाकर डॉक्टर को बुलाता हूं।
पापा, ये सब कैसे हुआ? प्रिया कहाँ है पापा? प्रिया कहाँ है?
बाला, तुम मेरी कार ले गए थे, वो एक ट्रक से टकरा गई थी बेटा। एक बड़ा एक्सीडेंट था। पुलिस के फोन करने पर मैं वहां पहुंचा था। वहां जाकर देखा तो तुम्हारी कार चूर चूर हो गई थी। लेकिन कहते हैं ना, by the grace of God तुम्हारी जान को कोई खतरा नहीं हुआ।
प्रिया, प्रिया, प्रिया,
प्लीज, प्रिया वहां नहीं थी बेटा।
प्रिया, प्रिया तो कार में मेरे साथ ही थी पापा।
नहीं बेटा, वहां पे लोगों ने कहा कि उन्होंने सिर्फ तुम्हें ही देखा था। बट वो सब रहने दो, तुम अभी लेट जाओ, प्लीज लेट जाओ बाला। बाला, क्या हुआ बेटा, क्या सोच रहे हो तुम?
कार की चाबी दीजिए पापा,
कार की चाबी? लेकिन क्यों?
प्लीज पापा, कार की चाबी दीजिए मुझे।
बाला, this is ridiculous. तुम्हें इतनी चोट लगी है, तुम्हें रेस्ट करना चाहिए, ऐसा डॉक्टर का कहना है, और तुम कार की चाबी मांग रहे हो? तुम्हारे साथ इतना कुछ हुआ, वो तुम्हें देखने भी आई? तुम्हारे साथ क्या हुआ पूछा उसने? लेकिन तुम इतनी तकलीफ के बाद ये प्रिया प्रिया चिल्ला रहे हो। अब ये पागलपन नहीं है तो और क्या है?
चाबी दोगे या नहीं मुझे? पापा प्लीज, पापा, पापा प्लीज पापा।
हाँ।
मैंने उसे मार दिया। मेरे रास्ते का सबसे बड़ा कांटा मैंने निकाल दिया। तुमने जैसा कहा था मैंने वैसा ही किया था, लेकिन वो बच गया। कैसे बच गया मुझे नहीं पता। अब हमें कोई और रास्ता अपनाना होगा। अब तुम ही बताओ मुझे आगे क्या करना है। वो प्रिया को ढूंढते हुए यहाँ ज़रूर आएगा।
मेरी प्रिया कहाँ है?
मैंने सोचा था वो वहीं मर जाएगा।
तुम दूसरे शरीर में हो
तो क्या हुआ?
और इस शरीर को वरदान प्राप्त है। तुम भले इस शरीर में हो, लेकिन इस शरीर पर उसका ज्यादा अधिकार है, तो तुम्हें उससे नहीं उलझना है।
क्या वो मुझसे भी ज़्यादा बलशाली है?
वो दोनों इस जन्म से पहले 7 जन्मों से पति पत्नी रह चुके हैं। उन दोनों का जन्मों जन्म का नाता है। हर जन्म में उनका ये बंधन उन्हें वरदान में मिलता है, इसलिए वो हर जन्म में मिल जाते हैं।
तुम क्या कहना चाहते हो?
जब ऐसी दो जानें मिली हुई हों तो उनकी शक्ति बहुत ज्यादा होती है। उसे आंकने की कोशिश मत करना।
मैं उसके सिर को अलग करके उसको जान से मार दूंगी, तब पता चलेगा मैं कौन हूँ।
तुम यहाँ किस काम से आई हो उसे मत भूलो। उसको मारने नहीं, तुम यहाँ जिस काम के लिए आई हो वो काम करो।
क्या करना है वो तुम मुझे मत बताओ।
पहले भी जब वो अपनी माँ के पेट में थी तब भी उसे मारना चाहा, लेकिन वो नहीं मर पाई। अगर इस बार तुम हार गए तो मुझे खुद सामने आना पड़ेगा।
तुम्हें क्या लगता है मैं हार जाऊंगी? तुम्हें और इस दुनिया को मैं कल दिखाऊंगी कि मैं कौन हूँ।
अरे जल्दी चलो ना, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, तुम बहुत महंगा शॉपिंग कर रही हो।
अरे भैया जल्दी करो, कब
Sorry sorry
ठीक है।
से खड़े हैं हम लोग।
अरे क्या हुआ भाई साहब, दिखाई नहीं देता?
sorry sir, please sorry
अरे क्या कर रहे हो भाई, लाइन से आओ ना भाई।
sir.
हाँ
सर मेरी एक हेल्प कर दीजिए सर।
हेलो,
पहले आप लाइन में आइए।
सर सर मैं एक आदमी को ढूंढ रहा हूँ, वो यहाँ पर अक्सर आते रहते हैं सर।
ए भाई साहब
सर आप कौन हो, किसको ढूंढ रहे हो?
सर
ये बिजनेस का टाइम है, अभी थोड़ी देर बाद आना।
सर मुझे उनसे बहुत ज़रूरी बात करनी है सर।
जाइए।
वो इसी शॉप पर परचेज करने आते रहते हैं सर।
भाई यहाँ दिन में 100 लोग आते रहते हैं और आपके लिए सबका चेहरा याद नहीं रह सकता।
सर प्लीज़ सर थोड़ी हेल्प कर दीजिए
जाइए जाइए, आप बाहर जाके खड़े रहिए।
कमाल है।
सर। सर सीसीटीवी पर एक बार चेक कर लेंगे तो मिल जाएंगे सर।
सीसीटीवी कंपनी यूज के लिए सर, कस्टमर को दिखाने के लिए नहीं।
प्लीज़ सर हेल्प कर दीजिए सर, सिक्योरिटी को मत बुलाइए प्लीज़ सर, मेरी हेल्प कीजिए ना
सिक्योरिटी, सिक्योरिटी,
वो लिपस्टिक चुराने वाली आपकी पत्नी है ना?
सर। वो उस दिन तो गलती से हो गया था
सिर्फ उस दिन आप साथ में आए थे सर, उसके बाद वो लिपस्टिक, स्पून, कई चीजें चुरा कर ले गई। आपको पता भी है कितनी बार उनको मैंने बाहर भगाया।
सिक्योरिटी, इनसे बात क्यों कर रहे हो? बाहर लेके जाओ इन्हें।
लगता है वो पागल हो चुकी हैं, उन्हें पागल खाने ले जाइए। सर देखिए सर, मुझे मारने से कुछ नहीं होगा। आपकी बीवी चोर है, कॉलर छोड़िए। ए इनको बाहर भगाओ,
चलिए भाई साहब देखिए
sir. Sir
बाहर भगाओ इन्हें।
देखिए
चलो
sorry sir, sir
please
चलो
sir sir
चलो चलो बाहर चलो
चलिए सर,
जाइए यहाँ से,
चलो
sir बात तो सुनिए सर।
आप जाइए, आप जाइए,
बाहर जाइए, बाहर जाइए।
सर मेरी बात तो सुनिए, बहुत जरूरी है
चलो बाहर
जाइए।
जाओ यहाँ से।
सर। मुझसे गलती हो गई, प्लीज बुरा मत मानना सर।
छोड़ो यार, कितनी बार बोलूं, जाओ यार यहाँ से।
थोड़ी मदद कर दीजिए सर, मेरी वाइफ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है सर। आपकी शॉप पर ये अक्सर आते रहते हैं, एक बार देखिए शायद पहचान जाओ।
मुझे नहीं पता।
देखिए ना सर, चौकोर चश्मा पहन कर आते हैं।
अरे मुझे नहीं पता यार।
प्लीज़ सर, उनकी हाइट मेरी जितनी होगी, हाँ, हमेशा डार्क शर्ट ही पहनते हैं सर। एक बार देख लीजिए ना सर।
अरे आप जाइए यार, जाओ।
सर एक बार देख लीजिए ना प्लीज़ सर, एक बार देख लीजिए ना सर।
ए कितनी बार बोला,
सर जरा देख लीजिए ना सर, एक बार सर प्लीज़ सर देख लीजिए
तुम जाओ। अरे कहाँ ना जाओ। अरे क्यों परेशान कर रहे हो मुझे?
सर। मैं आपको परेशान क्यों करूंगा सर, थोड़ा देख तो लीजिए ना एक बार सर।
तो फिर जाना भाई यहाँ से। ए जाता क्या नहीं?
जाने कैसी है मजबूरी, सही ना जाए मुझसे ये दूरी। कहानी रह गई अधूरी, कैसे होगी तेरे बिन पूरी। आ मिल जा मुझको, ढूंढूं मैं तुझको, तुझको खोया तो खोया खुद को। तेरे बिन सुना है मेरा ये जहां, लौट आ मेरे पास, देखूं मैं तेरी राह। जाने कैसी है मजबूरी, सही ना जाए मुझसे ये दूरी। जाने कैसी है मजबूरी, हमारे बीच कैसी ये दूरी।
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, फुट ओवर ब्रिज का ही इस्तेमाल करें।
तुम्हें और इस दुनिया को मैं कल दिखाऊंगी कि मैं कौन हूँ।
बस बॉस, उधर देखो क्या हो रहा है।
हाँ सर। अरे हाँ रे, ये क्या हो रहा है देख।
हाँ,
अरे वो देख,
ये ऊपर देखना।
हाँ यार,
ये क्या है ये?
क्या
क्या हो रहा है? आसमान इतना लाल लाल क्यों है?
अरे आसमान लाल हो गया।
वो देखो ऊपर ऊपर ऊपर।
बाहर देखो ना, मौसम कैसा हुआ है।
चल चलते हैं।
बहुत बड़ी
देखो बाहर।
यार।
आसमान लाल लाल हो गया।
दीदी,
क्या हुआ आपको?
हाँ, अचानक से मौसम साफ कैसे हो गया?
अरे सब ठीक होगा।
हाँ।
दीदी, यहाँ पर क्या कर रही हो? देखा आपने, सूरज फिर से बदल गया, पूरा आसमान रेड हो गया था। आपने देखा ना? घर पर कोई भी नहीं है, बाला कहाँ है? दीदी, क्या हुआ आपको? आपकी आंखों का रंग हरा क्यों है?
बाला बाहर गया है। तुम लोग मेरे साथ खेलोगे?
क्या खेलेंगे दीदी?
फेंकने वाला गेम खेलते हैं।
बॉल ही नहीं है तो किसे फेंक कर खेलेंगे?
अंदर है।
वेट here, wait.
मेरे सामने मत बैठो तुम।
कौन हो तुम?
मैं जानती हूँ तुम मुझे देख सकते हो। चश्मा उतारो अपना,
तुम नहीं बताओगे तो मैं खुद जान लेता हूँ।
चश्मा उतारो। अब पहचाना मैं कौन हूँ?
वास्तव में ये दुनिया कैसे शुरू हुई पता है? शुरुआत में कुछ भी नहीं था ईश्वर के अलावा। ईश्वर ने इस दुनिया को बनाने की सोची। पहले रोशनी बनाई और रोशनी को दिन और रात दो भागों में बांट दिया और दूसरे दिन आसमान बनाया। उसके बाद जानवर, पेड़, पौधे जैसे कई जीव बनाए। इतना सब बनाने के बाद भी ईश्वर संतुष्ट नहीं हुए, इसलिए इस सबसे बढ़कर अपनी छवि की भांति हाड़, मांस, हृदय डालकर एक पुरुष बनाया। वो था आदम। वो जहाँ रहने लगा वहाँ 7 जानवर भी रहते थे। उसकी तन्हाई को देखकर जैसे ईश्वर ने उसे बनाया उसी तरह हाड़, मांस, हड्डी और हृदय मिलाकर एक स्त्री को बनाया। वो थी लिलिथ, इस दुनिया की पहली स्त्री। जो काम उसे पसंद था सिर्फ वही करती थी। लिलिथ हमेशा स्वतंत्र रहती थी। उसकी आशाएं अद्भुत थीं, ज़रूरतें भी विचित्र थीं। हमेशा स्वतंत्र रहने का सोचती थी, किसी से नियंत्रित नहीं हो पाती, हमेशा तन्हा रहा करती थी। इसलिए आदम के बताए कामों को वो इनकार कर देती थी। इसलिए दोनों में झगड़े शुरू हो गए। ईश्वर ने दोनों को एक जैसा बनाया था, तो फिर तुम्हारे बताए कामों को मैं क्यों करूं? ये लिलिथ ने कहा। दिन गुजरते गए और झगड़े बढ़ते गए। एक समय पर इसने हिंसात्मक रूप ले लिया। दोनों की गलतियों को बताकर ईश्वर ने दोनों के बीच सुलह कराने की कोशिश की, लेकिन लिलिथ ने मानने से इनकार कर दिया। उनकी बात को नहीं माना, इससे उन्हें भी क्रोध आ गया और कहा, अगर बात न मानोगी तो मैं तुम्हें शराब दे दूंगा कि तुम्हारी जितनी भी संतानें पैदा होंगी वो सब मर जाएंगी। उस समय शराब को गंभीरता से न लेते हुए ईश्वर को ही ठुकरा कर चली गई, अपनी इच्छा से जीने लगी। ईश्वर एक स्त्री हमेशा एक मर्द का आधा बनकर ही रहेगी सोचकर आदम की आखिरी मुख्य स्त्री को लेकर एक और स्त्री बनाई। वो थी हव्वा। सब कुछ छोड़कर गई लिलिथ अपनी इच्छा से जीने लगी। उस यात्रा में वो शैतान के पास जा पहुंची। कुछ दिनों के बाद वो गर्भवती हो गई, लेकिन ईश्वर के शराब की वजह से उसकी संतान मरी हुई पैदा हुई। उसके बाद भी सारी पैदा हुई संतानें मरी ही पैदा हुई। कई सालों बाद भी ईश्वर ने उसको जो शराब दिया था वो बदला नहीं। आखिर में लिलिथ बिना मां बने ही मर गई। ईश्वर की करुणा आखिर तक उस पर पड़ी ही नहीं।
ये सब आप क्या बोल रहे हो लिलित? इतिहास में ऐसा कुछ है ही नहीं। इन सब पर मैं विश्वास कैसे करूं?
उसकी बजाय आप हमसे ये कह रहे हैं कि ईश्वर ने गलती की है।
हमसे ज्यादा आपकी आंखें सच्चाई देख सकती हैं, तो फिर आप ऐसी बातों को सुनकर सच कैसे मान सकते हैं? अगर आप ही ऐसा बोलेंगे तो।
मुझे पता है आप सब इस पर भरोसा नहीं कर पाएंगे। मैंने सब कुछ देखा है। I have seen it. जब उसने मुझे छुआ तब, इस दुनिया की शुरुआत से अब तक जो कुछ भी हुआ वो सारी बातें मैंने देखी। मनुष्य, जीव, जंतु, पशु, पक्षी, और तब जो ना देखा वो थी अपनी पृथ्वी। और इतिहास दिखाकर परिचय कराया है। You understand?
मैंने सुना है कि ईश्वर ने सबसे पहले उसे ही बनाया था। कुछ पुस्तकों में उसके बारे में ऐसा लिखा है।
मैंने लिलित को देखा है, उसके गुस्से को देखा है। I have seen her father. वो वापस आ चुकी है, ये बात सबको पता चल जाए इसलिए मुझे जिंदा छोड़ा है। अब तक उसका गुस्सा कम नहीं हुआ, मानो उसकी आत्मा चल रही हो। दूसरे खुश रहे वो उससे देखा नहीं जाता। उस खुशी को बर्बाद करके भगवान से बदला लेने की कोशिश कर रही है। इसलिए जो भी स्त्री गर्भवती होती है उसे पकड़कर उन्हें परेशान करके
हम सभी के साथ रह सकती हो।
उनके आसपास रहने वाले लोगों को अलग करके उनके शरीर में घुसकर बच्चे को मार देती है। अभी तक उसने मारे सभी बच्चों को मैंने देखा। कुछ जिद्दी आत्माएं उसकी दुनिया में जगह ले लेती हैं। अगर उस दुनिया में चले गए तो वो कौन है, कहां पर थे, ये सभी यादें भूल जाते हैं। बस बिना याददाश्त के आखिर तक वहीं रह जाते हैं। प्रिया उस दुनिया से होकर आ चुकी है और फिर वहीं रह गई है। बाकियों की तरह उसे भी कुछ याद नहीं है। वो दुनिया एक सपने जैसी लगती है, लेकिन सच है अभी प्रिया की आत्मा वहीं पर है। उसकी मां के साथ भी यही हुआ था, लेकिन प्रिया उसके बाद भी पैदा हो गई। लेकिन अभी लिलित प्रिया के शरीर में ही है और उसका लक्ष्य है कि प्रिया के पेट में जो बच्चा पल रहा है उसे मार डाले।
प्रिया प्रेग्नेंट नहीं है सर।
क्या प्रेग्नेंट नहीं है?
वो प्रेग्नेंट हो ही नहीं सकती क्योंकि वो खुद बहुत कॉम्प्लिकेशंस के साथ पैदा हुई थी, इसलिए उसके गर्भ थैली में कोई प्रॉब्लम हो गई थी सर। वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकती सर, प्रेग्नेंट नहीं हो सकती।
तो फिर वो प्रिया के शरीर में क्यों है?
वो जरूर किसी उद्देश्य से यहां आई हुई है। उसके सामने हम लोग कुछ भी नहीं है। यहाँ के लोग उसका कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन एक उपाय है, एक स्पेशल टीम है। अगर वो यहाँ आ गई तो हम उसे रोक सकते हैं।
सर प्रिया
ऐसे नहीं जाने देंगे बाला। अगर दुनिया में कुछ बुरा होता है तो जरूर अच्छा भी होता है। ईश्वर हमेशा हमारे साथ ही रहेंगे।
जिस दिन उस पर लिलित हावी हुई थी उसी दिन से प्रिया मर चुकी है। हम लिलित को अगर भगा भी दे तो प्रिया का शरीर ही मिलेगा। We should not tell him.
वो टीम आ गई क्या सर?
हाँ, वो बस थोड़ी देर में आ जाएगी। 5 मिनट्स।
अचानक आप दिखने में ब्राइट लग रहे हो।
प्रेयर करने के बाद प्रिया जरूर मिल जाएगी ऐसा विश्वास जगा है। लगता है जैसे ईश्वर ने खुद ही जवाब दिया हो। मैं वो महसूस कर सकता हूँ।
इसे साथ में रखने की ज़रूरत नहीं है।
कोई बात नहीं सर, चाहे कोई भी भगवान बचा ले उससे क्या। सारे भगवान सही बात तो बताते हैं। हम जैसे पृथ्वीवासियों को शिव, विष्णु, जीसस जैसे अलग अलग दिखते हैं, लेकिन ऊपर से नीचे देखने पर हम सब एक ही तो दिखते हैं। मैंने कुछ गलत कहा क्या सर?
हाँ नहीं नहीं, कुछ नहीं। हम प्रे कर रहे थे और तुम उसी बीच आ गए।
ठीक है, मैं बाहर वेट करता हूँ, आप प्रे खत्म करके आ जाइए।
हमारे और कितने लोग हैं वहां पर? हमारे साथ जितने भी लोग थे सारे मर गए सर। अभी तुम्हारे साथ कितने लोग हैं? कोई नहीं है सर, मैं अकेला ही बचा हूँ। हेलो हेलो, अभी क्या हो रहा है वहाँ? कोई तो रीजन होगा। हाँ सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हेलो हेलो हेलो, क्या हुआ क्या हुआ?
यहाँ पे बहुत गड़बड़ है।
हेलो,
नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ वहां मदद मिली? मदद मिली तुम्हें?
हेलो, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
लेकिन तुम्हारे साथ कितने सारे लोग थे, वो सब कहाँ गए?
हमें बैकअप चाहिए, भेजिए पूरी एक टीम।
हेलो, तुम क्या कह रहे हो?
यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम है सर।
कुछ सुनाई नहीं दे रहा। हेलो, सुनाई दे रहा है?
सर कुछ सुनाई नहीं दे रहा है।
हेलो हेलो, क्या डिसीजन है, समझ नहीं आ रहा।
बाला, हाँ, हमें ऊपर चलना होगा, जल्दी आओ। हाँ sir.
I'll meet you upstairs.
Okay, will meet upstairs. Bala, हाँ जल्दी आओ।
I shall recite the prayer of protection. Peter, you will recite the New Testament Psalms passage, and John, be ready with the pipe and holy water, and make sure to load the pistol. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, yet will I fear no evil, for thou art with me, and thy rod and staff, they comfort me. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? By the power of Christ of God, whom I serve with all my heart and all my soul and all my body, I totally encompass myself about with the divine circle of thy protection, whom I serve with all my heart and all my soul and all my body.
Who gets me to eat up my flesh? Sir, ये लोग प्रिया को बचा लेंगे ना sir?
I totally encompass myself about with the divine circle of thy protection and all my body.
ये तो भगवान ही जानता है कि क्या होगा।
I totally encompass myself about with the divine circle of thy protection. A cross no mortal terror hath e'er set foot. By the power of Christ of God, whom I serve with all my heart and all my soul and all
तुम्हें क्या लगता है इससे मुझे रोका जा सकता है? मैं तुम्हारे भगवान से पहले पैदा हुई थी।
यहाँ क्या हो रहा है सर? ये Sir ये सब क्या हो रहा है?
Bala, just wait.
बोलिए ना sir.
Bala,
Sir
Solomon, where is she?
Bala,
sir sir sir
Carl, beside you.
हाँ? Sir sir क्या हो रहा है सर?
बाला, प्रिया उसी दिन मर चुकी थी। उसे उस जगह से बाहर निकाल कर नहीं ला सकते। I am sorry. बाला, मेरी बात सुनो, हम यहाँ रहकर उसका कुछ नहीं कर सकते। आओ बाला, बाहर चलो।
Hear me, Lord. Hear me, Lord. Hear me, Lord.
आओ बाला, आओ, आओ बाला, आओ।
सर
उसका शरीर जब तक है तब तक वो यहीं रहेगी, इसलिए प्रिया के शरीर को खत्म कर दो। हम उसे भगा सकते हैं। We will finish.
Sir sir
I am sorry Bala, I am sorry.
Solomon, मुझे तुम्हें उसी दिन मार देना चाहिए था, पर मैंने जिंदा छोड़ दिया।
जिंदा छोड़ दिया था तो उस दिन मार दिया होता ना, किसने रोका था तुम्हें? हाँ? I am ready, I am ready to die. हम तुम्हें देखकर डर गए ऐसा सोच रही हो क्या? और खून रोकने के लिए ही ऊपर आया था। Lilith, I am challenging you. If you have guts, come. I said come. You don't have guts. <laughs> You don't have guts. I said come. Come. आ जाओ।
रुक जाओ, रुक जाओ, भगवान के लिए बंद करो।
तुम मेरी प्रिया के शरीर में घुसकर यह सब मत करो। तुम जहां से आई हो वहां चली जाओ।
आज के ही दिन का तो मुझे इंतजार था। उसने कहा था कि तुम्हें ना छूं, मैं अपने हाथों से ही तुम्हें।
उसे छूना मत।
उस दिन बहुत से बादल हो गए थे, जैसे बारिश होने वाली हो, लेकिन बारिश नहीं हुई, बस हवा चल रही थी। और तब कुछ तो मेरे ऊपर गिरा था। अगर वो नहीं गिरता तो मैं तुम्हें देख भी नहीं पाता। गौर से देखा तो तुम खड़ी दिखी। मैं एक मिनट के लिए ऐसे ही खड़ा रहा। पहली नजर का प्यार, तब तक मुझे उस पर भरोसा ही नहीं था। तुमसे पहले भी मिलकर बात कर चुका हूं, वैसा एहसास।
वो दोनों इस जन्म से पहले 7 जन्मों से पति पत्नी रह चुके हैं। उन दोनों का जन्मों जन्म का नाता है। हर जन्म में उनका ये बंधन उन्हें वरदान में मिलता है, इसलिए वो हर जन्म में मिल जाते हैं और ये बात वो खुद नहीं जानते।
उस पल मेरे अंदर समंदर की लहर सी उठ गई थी। क्या हो रहा था मुझे खुद ही नहीं पता था। तुम्हें देखकर मुझे कैसा लगा ये तुम्हें बताना चाहता था। तुमसे मिलने के लिए मैं दौड़ता हुआ चला आया। तुम्हें देखने के चक्कर में मैं ऊपर चढ़ाया। कैसे एक लड़की को देखते ही मैं प्यार का इजहार कर दूं। मेरी एक आशा थी कि तुम्हें भी तब वैसा ही लगा होगा। मैंने वापस जाने के बारे में सोचा, लेकिन मैं जा नहीं पाया। बस तुमसे मिलने की चाहत थी।
मेरी जिंदगी में शुरू हुई एक नई कहानी। बाला, मेरी जिंदगी का मतलब। कहाँ थे इतने दिन? हजारों जन्म हाजिर है मेरे तुम्हारे लिए।
मुझे तुम्हारी आंखों में दिखा था। मुझसे मिलकर तुम्हें भी ऐसा ही लगा है।
तुम्हारी आंखों में मैंने खुद को देखा, अपने भविष्य को देखा। हजारों सूरज हो जैसे, उन्हें पाने की मुझे चाहत थी।
मुझे तुम्हें छूने का मन किया, तुमने खुद ही अपना हाथ बढ़ाया।
जब ऐसी दो जानें मिली हुई हों तो उनकी शक्ति बहुत ज्यादा होती है। उसे आंकने की कोशिश मत करना।
हाँ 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 हाँ। बाला। हाँ।
बाला,
प्रिया, प्रिया,
हाँ, बाला,
प्रिया, प्रिया क्या हुआ? प्रिया बोलो, प्रिया क्या हुआ?
कुछ नहीं, बस चक्कर आ गया। ठीक हूँ मैं। हाँ,
हाँ? सर, सर ये सब क्या हुआ था? सर वो अभी भी यही है क्या? सर कुछ तो बोलिए ना सर।
तुम प्रेग्नेंट हो,
हाँ,
आप क्या कह रहे हो?
तुम्हारी वाइफ प्रेग्नेंट है।
हाँ, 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 मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती।
मुझे एक रोशनी दिखाई दी थी, कानों में कुछ आवाज आई थी,
कैसी आवाज?
मेरे बच्चे को अपनी तरह बनाना।
वो किसकी आवाज थी ये मैं समझता हूं। तुम जान गए होगे कि उसने अपने पुत्र को पालने के लिए तुम दोनों को चुना है।
तो फिर वो इस बच्चे को मारने यहां आई थी। ईश्वर से बदला लेने के लिए उसने ऐसा सब किया।
हाँ बाला, जो भी हुआ वो तुमसे मुझसे हम सबसे बहुत परे है। हम उसे सह नहीं सकते। इस दुनिया को एक बदलाव की ज़रूरत है और यही बच्चा उसका बदलाव है। बाला, तुम दोनों चुन कर आए हो। ये बात तुम्हारे समझ से परे हो सकती है, लेकिन धीरे धीरे तुम समझ जाओगे। God bless you. इस दुनिया ने तुम्हें वापस मिला दिया, वरना तुम अपनी पत्नी को बचाने के लिए मुझे ढूंढते हुए नहीं आते। It's all design Bala. This is the new beginning.
अगर किसी काम को अंजाम देना है तो वो काम खुद करो।